पंजाब में गर्मियों के मद्दे नजर और बिजली की अधिक खपत को देख से हुई बड़ा कदम उठाये गया है जिसके तहट पहली बार राजज में सरकारी दफ्तरों की टाइमिंग में बदलाफ किया गया है सरकारी दफ्तरों का समय साड़े साथ बजे से दो बजे तक कर दिया गया है ये टाइमिंग आज से लागू हो गई है आदेशा नुसार अमरत सरके डीसी और एडीसी भी साड़े साथ बजे अपने दफ्तर पहुँचे और इस संबंध में बात की पंजाब सरकार का डिसीजन था कि हमें सारे ऑफिस में सेवन थर्टी रिपूर्ट करना है तो उसके तहत आज मैं जहां ऑफिस में पहुंच गया हूं मान जोग डिस साब सरदार हर्प्री सिंग सूधन की तरफ से भी सब अधिकारियों और करमचारियों को अधेश दिया ग अब मैं आपको पता है कि थोड़ा बिजली की डिमांड जो है इस सीजन में भड़ जाती है उसके तहट यह डिसीजन लिया गया है तो मैं समझता है कि बहुत अच्छा यह डिसीजन है इससे बिजली की काफी जो है बच्चत होगी और आम जनता को भी इसका बहुत जादा होगा जो पंजाब सरकार के दिशा निर्देश हैं उनके मुताबिक अब जो सरकारी दफ्तरों में समय सुभे साड़े साथ बज़े से लेकर दुपहर दो बज़े तक तबदील कर दिये गए हैं उन्हीं दिशा निर्देशों की आग्या है ताज सुभे मैं साथ पच्चिस नोट के जरीए प्लस वाटसैप पे जो मैसेज के थ्रू हमने पहुंचा दिया था और आज जो है यह पहला दिन है जब यह लागू किया गया है पंदरा साथ दोहजार तईस तक यह दिशा निर्देश लागू रहेंगे सरकार का अगर अगरम कोई और फैसला आएगा तो उसके मताबिक हम इने आगे कॉंटिन्यू भी करेंगे और मैं यहीं उमीद रखता हूं कि जो भी आज मुझे सुन रहे हैं वो सारे जो पब्लिक है वो यह जो नए हमारी जो समय प्रणाली है इसका नोट कर लें और अगर आपको सरकारी दफ्तरों में कोई भी काम है तो फेको पुराना ही 9 बजे से 5 बजे तक जारी रहेगा और यह भी पब्लिक की सहूलित के लिए ही किया गया है कि अगर आप सेवा केंदर में दुपहर के बाद भी जाना चाहें तो अपना काम जाखे सर्विस अपलाइ कर सकते यहां तक की पंजाब की मुख्यमंत्री भगवंत मान भी तैस समय पर अपनी ओफिस पहुच गए और सुबर के साड़े साथ बची ही काम शुरू कर दिया